डियर, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब परिवार MRS Study में। तो डियर, यहां पे मैं बात करने वाला हूं कि BCECE LE का जो मॉपअप काउंसलिंग है होने वाला है, अभी जो है Willingness form सबमिट हो रहा है, तो उससे रिलेटेड कई सारे लोगों का जो है सवाल आ रहा है। तो उन सभी सवाल के बारे में हम लोग जो है यहाँ पे जानेंगे। तो मेरे पास जो दो सवाल हैं जो बहुत ज़्यादा मेरे पास अभी पूछे जा रहे हैं, और ये जो दो सवाल हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी रोल निभाता है। पहला सवाल है कि सर मुझे जो है गलती से मेरा जो है Willingness form सबमिट हो गया है, तो मैं क्या करूं, मतलब कौन मेरा नाम कट जाएगा क्या? तो नहीं है डियर, ऐसा नहीं है। आप काउंसलिंग में मत जाओ। अगर आपका गलती से Willingness form सबमिट हो गया है या आपका कोई रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ जान रहा था, वो गलती से आपका Willingness form सबमिट कर दिया है, तो आपको जो है जाने की ज़रूरत नहीं है। आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट मत कीजिए। जो कॉलेज आपको मिला हुआ है उसी कॉलेज में पढ़ते रहिए। आपको कोई बोलने नहीं आएगा कि आप Willingness form सबमिट करने के बाद क्यों नहीं गए काउंसलिंग में। यही कारण है कि बीसीसी बोर्ड जो है ढाई गुना स्टूडेंट्स को बुलाता है, जितना भी सीट्स आता है उसका, क्योंकि कई सारे लोग करने के बाद नहीं जाना चाहते हैं। कई सारे लोग सोचते हैं कि यार फालतू का परेशानी से अच्छा है कि चलो जो कॉलेज मिला हुआ है उसी कॉलेज में किसी तरीके से पढ़कर पास हो जाएंगे। दूसरा सवाल है कि सर हम Willingness form सबमिट कर देंगे तो क्या मेरा admission cancel हो जाएगा? तो सेम चीज़ यार, मैं कई बार बोला हूँ कि क्या एग्ज़ाम फॉर्म भरने से आपका जॉब लग जाता है? कोई भी जॉब के लिए एप्लीकेशन फॉर्म आता है तो क्या एप्लीकेशन फॉर्म भरने से आपका जॉब लग जाता है? नहीं। तो फिर Willingness form सबमिट करने से आपका admission cancel कैसे हो जाएगा? जब तक आप जाएंगे नहीं, जब तक आप काउंसलिंग करवाएंगे नहीं, जब तक आपका नहीं होगा। और रही बात वहाँ पे जाने की, तो वहाँ पे जाने के बाद भी आपको से जो है पूछा जाता है कि सर आपको कौन सा कॉलेज चाहिए, कौन सा ब्रांच चाहिए। तो आप वहाँ पे कॉलेज और ब्रांच बताइए, उस कॉलेज और ब्रांच में सीट खाली रहेगा तो आपको अलॉट किया जाएगा और अदरवाइज़ नहीं अलॉट किया जाएगा। बोला जाएगा कि कुछ और कॉलेज और ब्रांचेज आप बताइए। अगर आपको पसंद है कोई और कॉलेज और ब्रांच में जाने का तो आप वहाँ पे जा सकते हैं। लेकिन अब वहाँ पे अगर आप कॉलेज ले लेते हैं और आपको जो है एक अलॉटमेंट लेटर दे दिया जाता है, देन आप चाहेंगे कि मुझे जो पहले कॉलेज था वही कॉलेज में हमको पढ़ना है, तो एक बार अलॉटमेंट टाइप होने के बाद आपको कॉलेज दूसरा नहीं मिलेगा या जो मिला हुआ था वो भी कैंसिल्ड माना जाता है। लेकिन जब तक आपको अलॉटमेंट लेटर आपके हाथ में नहीं आया है, टाइप नहीं हुआ है, वहाँ पे सिर्फ आपसे पूछा गया है और आप बोल दिए कि नहीं हमको कोई कॉलेज नहीं लेना है, हमको ये कॉलेज में चाहिए, ये कॉलेज में अगर सीट है तो दीजिए, नहीं तो हमको नहीं लेना है, तो आप वहाँ से पीछे वापस आ सकते हैं अपने सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर, जो भी डॉक्यूमेंट्स आप वहाँ पे लेकर गए हैं वो सारे।
तो आई होप कि ये डाउट्स जिन भी लोगों का था, उम्मीद करते हैं कि पूरा का पूरा क्लियर हो गया हो। अगर फिर भी डाउट्स आता है, कोई और अनदर डाउट्स आता है तो आप हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं अगली अपडेट्स में।